अस्सलाम वालेकुम and welcome students. Secondary chemistry है चैप्टर नंबर वन हम कंटिन्यू करेंगे। हमारा प्रीवियस टॉपिक था modern periodic table, जिसका फोर्थ पॉइंट है metals, non metals and metalloids. तो ये एक और तरीका है जिसके ज़रिए हम क्लासीफाई कर सकते हैं एलिमेंट्स को इन periodic table. तो वो क्या है? मेटालिक कैरेक्टर। यानी अगर मेटालिक कैरेक्टर होगा तो हम कह देंगे क्या हैं वो metals हैं, अगर नहीं होगा तो हम कह देंगे non-metals हैं, और अगर मेटालिक कैरेक्टर भी है और नॉन मेटालिक कैरेक्टर भी है तो वो क्या हो जाएंगे? metalloids. तो ये कौन कौन से ग्रुप्स के एलिमेंट्स हैं या एक ही ग्रुप के अंदर कौन से metals हैं, कौन से non-metals हैं या metalloids हैं, ये हम periodic table की हेल्प से कुछ समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ये आप देख सकते हैं आपकी बुक्स में जो periodic table गिवन होगा उसको डिफरेंट कलर्स से डिफरेंट एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट किया होगा। आप यहाँ पे देखें कि ये जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे के सारे लाइट सा स्काई ब्लू कलर है इससे रिप्रेजेंट किए गए हैं, जबकि ये कुछ एलिमेंट्स हैं ये थोड़ा सा डार्क कलर है ब्लू, और इसी तरह से ये लाइट ग्रे जो है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कुछ डिफरेंट एलिमेंट्स को। इसी तरह से डार्क ग्रे जो है ये हो सकता है आपकी बुक में ये ब्लैकिश कलर हो, तो ये जो है रिप्रेजेंट कर रहा है डिफरेंट एलिमेंट्स को। तो अभी हम देखते हैं ये जो साइड पे इंफॉर्मेशन दी होती है ये बड़ी यूज़फुल इंफॉर्मेशन है, इससे आप क्लासीफाई कर सकते हैं कि आपके पास कौन सा एलिमेंट मेटल के अंडर आएगा, कौन सा नॉन मेटल होगा, कौन सा मेटलाइड होगा या नोबल गैस से बिलोंग करेगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास लाइट स्काई ब्लू कलर है वो रिप्रेजेंट कर रहा है metals को। तो आप periodic table में देखेंगे कहाँ कहाँ पे ये कलर है, एक्सेप्ट हाइड्रोजन। यहाँ पे जितने भी स्टार्ट में लेफ़्ट साइड पे एलिमेंट्स हैं ये सारे के सारे किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, metals को। इसी तरह से आगे चलते हैं तो यहाँ पे ग्रुप फोर ए, फाइव ए, सिक्स ए और सेवन ए के कुछ एलिमेंट्स हैं, यानी कि कुछ मिड में आ गए हैं, ये दोनों मिड में समझ लें, और कुछ लोअर एलिमेंट्स हैं, ये सारे के सारे metalloids हैं। इसी तरह से अगर हम non-metals का ये कलर है ये देखें कहाँ कहाँ पे है, तो थ्री ए में जो फर्स्ट एलिमेंट है बोरॉन, ये क्या है, नॉन मेटल है। इसी तरह से फोर ए का कार्बन, फाइव ए का नाइट्रोजन और फास्फोरस, सिक्स ए का oxygen, sulphur, selenium, seven A का fluorine, chlorine, bromine and iodine, ये सारे के सारे क्या हैं, non-metals. तो हमने अब क्लासिफिकेशन कर दी on the basis of metallic character. तो सारे के सारे यहाँ पे, यानी अभी हमें ये इंफॉर्मेशन भी मिल गई कि periodic table के अंदर ज़्यादातर जो एलिमेंट्स हैं वो क्या हैं, metals हैं, तो उनकी मेटालिक प्रॉपर्टीज़ होंगी। ठीक हो गया, ये थी आज की वीडियो। और ये यहाँ पे हम जो हमारा modern periodic table की एसेंशियल फीचर्स वाला टॉपिक था या एसेंशियल प्रॉपर्टीज़ वाला टॉपिक था वो क्लोज़ हो जाएगा। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करेंगे। अगर आपको ये टॉपिक सही समझ नहीं आया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस टॉपिक से रिलेटेड तमाम वीडियोस जो मेरे चैनल पे हैं वो सारी की सारी देखें और वीडियोस कंप्लीट देखें ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। Thanks for watching the video.